हम सबसे पहले तो अपनी श्रद्धानजली उन सब लोगों को देते हैं जिनकी जान गई उन सब परिवारों को हमारी समवेदना है जो घायल हुए उनके शीग्र स्वास्त लाब की हम प्राथना करते हैं हम बिना लाग लपेट के एक बात डंके की चोट पर कहते हैं कि हिंसा और आतंकवाद के खिलाफ ये देश एक जुट होकर खड़ा है कोई फर्क नहीं पड़ता किसकी सरकार है या नहीं है लेकिन आतंकवाद के खिलाफ हिंसा की लेश मात्र इस देश में जगे नहीं है और हम उसकी भर्थना करते हैं और उनको कायर बुलाते है श्रद्धालूओं की बस पर हमला करने वाले कायर है और कुछ नहीं लेकिन इस बात की बहुत गहन चिंता है कि बड़े बड़े दावे और डिंगे हकने वाले आज इस बात का भी जवाब देना पड़ेगा कि क्या है सुरक्षा विवस्था जम्मू कश्मीर की पहले तो घाटी में ऐसी वारदाते होती थी अब जम्मू में हो रही है तो आज सवाल ये भी पूछा जाएगा कि आपने हिम्मत नहीं दुखाई चनाओ लड़ने में आप श्रीनगर से भाग गए आप बारा मुला से भा जिर्मम हत्या का जिम्मेदार कौन है आज इस बात पर भी सवाल उठेगा अगस 2019 से और मैं आपको बोलती हूँ हों वक करिएगा आप सब करिएगा नरेंद्र मोदी का ट्विटर हैंडल खोलिए पीमो का ट्विटर हैंडल खोलिए अगस 2019 से आतंकी घटनाओं में हमारे ज इन हमलों का संग्यान तक नहीं लिया अगस 2019 के बाद से ये पैटन है नरेंद्र मोदी का और आज आतंकी हमले को ढखने की तोपने की उस पर लीपा पोती की कोशिश बेकार है आतंकी हमले के खिलाफ ये देश एक जुट होकर खड़ा है आतंकियों को ये बात पूरी तरह स समझानी होगी कि आप की हिंसा और आपकी नफरत के खिलाफ ये देश एक जुट है ऐसी जुरुत कीजिएगा मत